नमस्कार स्वागत है आपका वीबांदी कुकिंग में आज हम मिलकर बनाएंगे वेचिटिबल सैंडविच बहुत आसान तरीके से और सब को पसंद आएंगे आप इस रेस्पी को ट्राइ करना बहुत बढ़िया बनेगी वीडियो शुरू करने से पहले आपने अगर मेरा चै सब्सक्राइब नहीं करा तो सब्सक्राइब करना शेर करना लाइक करना चलो शुरू करते हैं वेचिटिबल सैंडविच बनाना उसके लिए सबसे पहले हम मियोनिस लेंगे दो से तीन चमच उसमें फाइनली चाप टमाटर मिक्स वेचिटेबल और प्याज यादा करते हैं मिक्स हबप डाला नम jagout शीन बेटी कर सकते हैं भी हमारी वेचिटेबल सैंविच के लिए बन कर अब हम उन्हों के किनारे जो है जुह हो जो यह धो हुदे सीन वाले हाड होते हैं इनको शेराल काते हुद हाट यह नहींिक काते में तो तो जब हम सैंड्विच खाएंगे तो साइड वाले पार्ट को जब खाएंगे तो फीका और थोड़ा हाड होता है इसलिए फाइनली चॉप करने के बाद चारो के नारे काटने के बाद हम सबसे पहले कोटिंग करेंगे बटर की साल्डी बटर मैंने लिए आप उन्साल्डी बटर भी यूज़ कर सकते हैं बटर के बाद हम सेकिंड लेरिंग करेंगे सास की टमैटो सास होट अचिली आप अपने मन पसंद कोई भी सास की लेरिंग कर सकते हैं दूसरी ब्रेट के ओपर जो हमने वेजीटेबल व्याउन इस अच्छे से स्प्रेट कर देंगे उसके बाद हम दोनों को फोल्ड कर देंगे बहुत बड़ी हमारे सैंडविच अल्मोस्ट बन गए है अब हमने इनको काटना है ट्राइंगल काटेंगे या स्क्वेर काटेंगे वह आपकी पसंद है यह हमारे वेजीटेबल जो चाहिए वो यह सैंडविच को ग्रेल पर तवे पर गरम भी कर सकते है थोड़ा सा ओयल की या घी की कोटिंग करने के बाद इस तरह से अब यह हमारे वेजीटेबल सैंडविच बन कर त्यार है मियॉनिस की रेस्पी मेरे चैनल पर आप मियॉनिस अपने घर में ही बना सकते ह बहुत ही हेल्दी मिक्स वेजीटेबल सैंडविच बन कर त्यार है मियॉनिस hints के कोम्इनेशन वाला बन कर त्यार है दो तरह से हमने बनाया है ग्रेल करके और बिना ग्रेल करके दोनों का हिस्वात अपने आप में बहुत ही झाल झाल